आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि आश्रित का विलोम शब्द क्या होता है और इसका अर्थ क्या होता है और साथ में हम कुछ उदाहरण वाक्यों से भी इसे और अच्छे से समझेंगे। तो सबसे पहले आश्रित का अर्थ समझते हैं। आश्रित का अर्थ होता है निर्भर या किसी पर निर्भर होना, यानी कि जो किसी दूसरे के आश्रय में होता है उसको हम आश्रित कहते हैं। यानी कि मान लीजिए आप छोटे बच्चे हैं तो आप अपने माता-पिता पर आश्रित हैं। इसके अलावा जिसके पास रहने की जगह होती है या रहने का ठिकाना होता है, यानी कि एक आश्रय होता है, तो उसको भी आश्रित कह सकते हैं। तो आश्रित का विलोम शब्द यानी कि विपरीतार्थक शब्द होगा निराश्रित। और निराश्रित का अर्थ होता है जो किसी पर आश्रित नहीं होता, यानी कि जो किसी दूसरे के सहारे पर ना हो या जिसका कोई सहारा ना हो, यानी कि जिसे आप बेसहारा कह सकते हैं या जिसके पास कोई सहारा ना हो, तो उसको हम निराश्रित कहते हैं, जो किसी पर आश्रित ना हो। तो आइए अब हम आश्रित और निराश्रित को कुछ उदाहरण वाक्यों से समझें। जैसे कि आप कह सकते हैं कि इस छोटे बच्चे के माता-पिता नहीं हैं, इसलिए वह अपने दादा-दादी पर आश्रित है। या फिर आप कह सकते हैं कि प्राकृतिक आपदा के बाद कई लोग अपने घरों को खोकर निराश्रित हो गए और राहत शिविरों में शरण लेने पर मजबूर हो गए। या फिर आप कह सकते हैं वृद्धावस्था में कई लोग अपने बच्चों पर आश्रित हो जाते हैं, जबकि कुछ अपने बलबूते पर जीवन यापन करना पसंद करते हैं। या फिर आप कह सकते हैं कि सरकारी योजनाओं के तहत निराश्रित लोगों को आश्रय और भोजन की सुविधाएं प्रदान की जाती हैं ताकि वे सम्मानपूर्वक जीवन जी सकें।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।